Hello everyone, welcome to my YouTube channel MV's Code Guide. आज का हमारा टॉपिक है list data type. List data type का यूज नॉर्मल लाइफ में भी बहुत ज़्यादा होता है। हमें स्कूल्स में लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स बनाना होता है, हमें ऑफिसेज में लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ बनाना होता है, तो लिस्ट का यूज़ हम डेली बेसिस पे करते हैं। और नॉर्मल लाइफ में लिस्ट की डेफिनेशन होती है a number of connected items written consecutively. एक के बाद एक अगर हमें रिलेटेड आइटम्स या कनेक्टेड आइटम्स लिखने होते हैं तो हम लिस्ट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि एक सिंगल नाम लिखना हो स्टूडेंट का तो हम लिखते हैं name is equal to Ram, पर अगर हमें लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स लिखने होंगे तो हम ढेर सारे स्टूडेंट्स का नाम लिखेंगे, राम, अमन, आकाश, रोहित, रमन। ये ढेर सारे स्टूडेंट्स का नाम है जिन्हें हमने कॉमा से सेपरेट किया है। वैसे ही अगर मुझे लिस्ट ऑफ फ्रूट्स लिखना होगा तो मैं किस तरीके से लिखूंगी, ढेर सारे फ्रूट्स का नाम लिखूंगी और हर एक फ्रूट के नाम के आगे मैं कॉमा लगा के इन सारी वैल्यूज को सेपरेट कर दूंगी। तो ये बात हो गई नॉर्मल लाइफ की। और बात करते हैं Python में, तो Python में List datatype की डेफिनेशन होती है, If we want to represent a group of values as a single entity, then we can go for a list datatype. अब ग्रुप ऑफ वैल्यूज की बात हो रही है तो मैं बता दूं कि ग्रुप ऑफ वैल्यूज हमने पहले भी डिस्कस की हैं। Bytes datatype, byte array datatype और स्ट्रिंग datatype, ये तीनों datatype हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और इनमें भी हम ग्रुप ऑफ वैल्यूज स्टोर करते हैं। बट स्पेसिफिकेशन ये होती थी कि बाइट्स datatype या बाइट एरे datatype में हम सिर्फ ग्रुप ऑफ नंबर्स सेव कर पाते हैं या लिस्ट ऑफ नंबर्स सेव कर पाते थे। जब हमने स्ट्रिंग की बात की थी तो हमने कहा था कि ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स अगर हमें एक साथ सेव करने हैं तो हम यूज कर सकते हैं स्ट्रिंग datatype का, या ग्रुप ऑफ वर्ड्स या डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स को साथ में लिखना है तो भी हम स्ट्रिंग datatype का यूज कर रहे थे। तो फिर हमें List datatype लाने की जरूरत क्यों पड़ी? तो ये सारे जवाब मिलेंगे आपको आज की इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो लिस्ट के एलिमेंट्स होते हैं उन्हें हम प्लेस करते हैं स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर एंड उन सारी वैल्यूज को हम सेपरेट कर देते हैं कॉमा से। जैसे मैंने नॉर्मल लाइफ की एग्जांपल लेके भी बताया कि सारी वैल्यूज के बीच में हम कॉमा लगा के उन्हें सेपरेट कर रहे थे, तो Python में भी कुछ इसी तरीके से हम करते हैं। अगर हमें लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स लिखने हैं, मैं पुरानी एग्जाम्पल ही लूंगी, and this name is a list of students only, ठीक है। तो इन सारी वैल्यूज को, ये जो नाम है राम, अमन, आकाश, रोहित, रमन, ये सारी मेरी इंडिविजुअल वैल्यूज हैं। इन सबको इकट्ठे लिखने के लिए मैंने इन सारी वैल्यूज को स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रख दिया है और सारी वैल्यूज को सेपरेट कर दिया यूजिंग अ कॉमा। ओके, तो ये हो गया हमारा सिंटेक्स लिस्ट लिखने का।
Now just imagine अगर मेरे पास लिस्ट का ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता और मुझे Python में लिखने पड़ते ढेर सारे स्टूडेंट्स के नाम, तो मैं कैसे लिखती? अगर मुझे फाइव स्टूडेंट्स के नाम लिखने होते तो हर एक स्टूडेंट के लिए मुझे अलग से एक वेरिएबल लेना पड़ता, name one, name two, name three, name four करके ढेर सारे स्टूडेंट्स का नाम अलग अलग करके सेव करना पड़ता। और लिस्ट में लिखने से मुझे ये सब इतना बड़ा सा काम नहीं करना पड़ा, ये छोटी सी एक लिस्ट में सारे स्टूडेंट्स का नाम आ गया। आगे बढ़ते हैं, लिस्ट की एग्जांपल ले रही हूँ। एल मेरा लिस्ट का ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर मैंने ये फाइव वैल्यू स्टोर की है, या आप कह सकते हैं फाइव नंबर स्टोर किए हैं। तो ये बन गई मेरी लिस्ट ऑफ नंबर्स और इसे मैंने रख दिया है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर और हर एक वैल्यू को मैंने सेपरेट कर दिया है कॉमा से। तो लिस्ट जो होता है वो भी इंडेक्सेस फॉलो करता है, जैसे कि हमने स्ट्रिंग्स में पढ़े थे इंडेक्सेस, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों इंडेक्सेस फॉलो करता है। लिस्ट में इंडेक्सेस कैसे फॉलो होंगे? हर एक वैल्यू के ऊपर एक इंडेक्स होगा, जैसे जो एक एलिमेंट है टेन उसका इंडेक्स होगा zero, then one, then two, then three and four. तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाते हुए पॉजिटिव इंडेक्सेस होते हैं, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है। और जो हमारे पास Python है उसमें इंडेक्सेस शुरू होते हैं जीरो से। ये हो गए फॉरवर्ड इंडेक्स और इसी तरीके से हमारे पास नेगेटिव इंडेक्सिंग होगी जो कि हम बैकवर्ड डायरेक्शन में करते हैं, माइनस वन से शुरू होगा और माइनस फाइव तक चलेगा ये। तो लिस्ट की तीन प्रॉपर्टीज होती हैं और तीनों की तीनों प्रॉपर्टीज को अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। लिस्ट के अंदर जो इंसर्शन ऑर्डर होता है वो प्रिजर्व रहता है, यानी जिस ऑर्डर में हम वैल्यूज डालते जाएँगे अंदर जो वैल्यू स्टोर होंगी वो भी उसी ऑर्डर में होंगी और उसी ऑर्डर में आप रिट्रीव भी कर पाएँगे, देख भी पाएँगे। लिस्ट के अंदर डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट्स अलाउ होते हैं, आप जितने मर्जी डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट्स डालना चाहें आप डाल सकते हैं। एंड लिस्ट के अंदर हिटीरोजीनस ऑब्जेक्ट्स भी अलाउड होते हैं। हिटीरोजीनस मतलब डिफरेंट वैल्यूज। अब ये जो थर्ड प्रॉपर्टी है ये आपको बिल्कुल ही अलग सी लगने वाली है लिस्ट के अंदर, जो कि स्ट्रिंग में भी नहीं थी, बाइट में भी नहीं थी और बाइट एरे में भी नहीं थी। ये जो ऊपर की दो प्रॉपर्टीज हैं ये बाइट्स, बाइट एरे और स्ट्रिंग में भी था, बट हिटीरोजीनस ऑब्जेक्ट्स अलाउ नहीं होते थे। So this is going to differentiate list from strings and bytes, byte array. Okay, heterogeneous का मतलब होता है डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स, यानी आप नंबर्स भी डाल सकते हो, आप स्ट्रिंग वैल्यूज भी डाल सकते हो, आप float वैल्यूज भी डाल सकते हो, आप कॉम्प्लेक्स वैल्यूज भी डाल सकते हो, यानी जितने भी टाइप के आपके पास डेटा अवेलेबल है सारे के सारे आप एक ही लिस्ट के अंदर स्टोर कर सकते हो। अब इसकी एग्जाम्पल से ये प्रॉपर्टीज को समझते हैं।
सपोज़ मेरे पास एक लिस्ट है जिसके अंदर मैं ये सेम एग्जांपल सेव कर रही हूँ 10, 20, 30, 40, 50। आप देख रहे हो मैंने ये किस ऑर्डर में स्टोर किया हुआ है, आपके सामने है, पहले 10, then 20, then 30, then 40, then 50। तो अगर मैं अब प्रिंट करवाना चाहूँ एल को तो किस ऑर्डर में प्रिंट हो रहा है? सेम ऑर्डर में, जिस ऑर्डर में मैंने डाला है, कोई वैल्यू इधर की उधर नहीं हुई है, hence insertion order is preserved. अब चेक करते हैं कि ये एल का टाइप क्या है, ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि मैं List datatype की ही बात कर रही हूँ। तो टाइप ऑफ एल है लिस्ट। साथ ही साथ मैं लेंथ भी चेक करके बता देती हूँ। लेंथ जो फंक्शन है वो इस पे भी वर्क करता है, यानी List datatype पे भी वर्क करता है। लिस्ट के अंदर जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो डिफाइन करेगा हमारी लेंथ ऑफ द लिस्ट। तो यहाँ पे हमारे पास लिस्ट में फाइव एलिमेंट्स है, इसीलिए लेंथ आ रही है फाइव। बात करते हैं सेकंड प्रॉपर्टी की। सेकंड प्रॉपर्टी होती है कि duplicate values are allowed in the list, और लिस्ट के अंदर मैं डाल रही हूँ तीन बारी टेन। तो ये डुप्लीकेट वैल्यू है और ये बिल्कुल एलो हो रहा है क्योंकि मैं नेक्स्ट लाइन तक पहुँच पा रही हूँ। ये मैं यूज कर रही हूँ Python शेल। तो जब भी आप एक लाइन के बाद एंटर प्रेस करते हैं तो नेक्स्ट लाइन पे अगर आप पहुँच पा रहे हैं दैट मीन्स ये लाइन जो है सक्सेसफुली रन कर चुकी है, तभी आप नेक्स्ट लाइन पे पहुँच पाएँगे। तो यहाँ पे डुप्लीकेट्स आर डेफिनेटली अलाउड। अब इसे प्रिंट करके देखते हैं। प्रिंट ऑफ एल मैं कमांड दे रही हूँ या स्टेटमेंट पास कर रही हूँ, तो ये रन कर रही है और मुझे इस लाइन के बाद आउटपुट शो हो रहा है टेन टेन टेन। और सिंस इट्स अ लिस्ट तो ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है और कॉमा से सेपरेटेड है। तो सेकंड प्रॉपर्टी भी हो गई, डुप्लीकेट्स आर अलाउड। अब देखते हैं हेटेरोजीनियस वैल्यूज अलाउड हैं कि नहीं है। तो मैं सेम एल Object ले रही हूँ और इसमें मैं हेटेरोजीनियस वैल्यूज डाल रही हूँ जितनी अभी तक हमने पढ़ी हैं। आप देख सकते हैं मैंने int, float, complex, boolean और स्ट्रिंग, यानी पाँचों फंडामेंटल डेटा टाइप्स के जो डेटाज हैं वो मैंने एक ही लिस्ट के अंदर डाले हैं। अब इसे मैं एंटर करती हूँ तो देखो heterogeneous elements are going to be allowed. आपने डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डाली है हेटेरोजीनियस, अगर सेम टाइप की हो जैसे कि यहाँ पे है तो देख रहे हो आप नंबर्स हैं यहाँ पे, सेम टाइप की वैल्यूज हैं तो उसे होमोजीनियस बोलते हैं। जैसे कि बाइट्स में homogeneous data is allowed, string में homogeneous data is allowed, but list में heterogeneous elements are also allowed. आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के डेटा एक ही लिस्ट में एक साथ स्टोर कर सकते हैं। जब हम सी में स्ट्रक्चर्स पढ़ते हैं और सी प्लस प्लस और जावा में हम ऊप्स के कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं और क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स बनाना सीखते हैं तो उसमें भी हेटेरोजीनियस एलिमेंट्स जो हैं वो हम सेव कर पाते हैं एक ऑब्जेक्ट के अंदर। बट Python में फ्रॉम द वेरी स्टार्ट हम बोल रहे हैं कि जितने भी डेटा टाइप्स हैं वो इंटरनली सब एक क्लासेस हैं और जितना भी डेटा आप सेव कर रहे हैं वो आप एक ऑब्जेक्ट के अंदर ही सेव कर रहे हैं। दैट इज़ वाई हम एक हेटेरोजीनियस डेटा को भी हम स्टोर कर पा रहे हैं आराम से इस लिस्ट के अंदर। तो आप कह सकते हैं कि जो चीज़ें बहुत एडवांस्ड कॉन्सेप्ट्स में पढ़ाई जाती हैं जावा में या सी प्लस प्लस में, वो आप यहाँ पे directly from the very start ही पढ़ने वाले हैं। अब प्रॉपर्टीज देख ली हैं तो देखते हैं कि लिस्ट को क्रिएट कैसे करते हैं और कौन कौन से वेज होते हैं लिस्ट को क्रिएट करने के लिए। सबसे पहले हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम एक एम्प्टी लिस्ट क्रिएट कर दे। जब हमें पहले से नहीं पता होता है कि हमने लिस्ट में क्या क्या वैल्यूज डालनी है तो हम क्या कर सकते हैं, एक एम्प्टी लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। एम्प्टी लिस्ट क्रिएट करने के लिए मुझे सिंपली सिर्फ दो स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज करने हैं और मेरी एम्प्टी लिस्ट क्रिएट हो जाएगी। अगर मैं प्रिंट करना चाहूँ एल को तो एम्प्टी लिस्ट मुझे मिल जाएगी। ये स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं, इसके अंदर कोई भी डेटा नहीं है, इसे एम्प्टी लिस्ट बोलते हैं। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि टाइप क्या है एल का, तो मुझे आउटपुट में लिस्ट ही मिलने वाला है। स्क्वायर ब्रैकेट्स इसलिए यूज करने पड़ते हैं ताकि मैं Python इंटरप्रेटर को बता सकूं कि जो मेरा एल है इसका टाइप लिस्ट का होना चाहिए, इसीलिए स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज करने पड़ते हैं। अब बाद में जैसे जैसे हमें वैल्यूज मिलती जाएंगी हम इस एम्प्टी लिस्ट में फिल कर सकते हैं बाय यूजिंग मेथड्स ऑल्सो, जो हम आगे पढ़ेंगे। तो ये फिलहाल सिर्फ क्रिएशन के लिए है, how to create an empty list. हम दो स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज करके एक एम्प्टी लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। एक और मेथड होता है लिस्ट को क्रिएट करने का कि अगर हमें पहले से पता है कि हमारी लिस्ट में क्या-क्या वैल्यूज हैं तो एम्प्टी लिस्ट ना क्रिएट करते हुए हम वो वैल्यूज के साथ क्रिएट कर सकते हैं। सपोज हमें लिस्ट ऑफ नंबर्स स्टोर करने हैं तो सारी लिस्ट ऑफ नंबर्स को मैं इस स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रखूंगी और हर एक वैल्यू को सेपरेट कर दूंगी यूजिंग कॉमा। तो यहाँ पे मेरे पास लिस्ट ऑफ नंबर्स आ गए 10, 20, 30, 40, 50 और हर एक वैल्यू को मैंने कॉमा से सेपरेट कर लिया। अब इसे मैं एंटर करूंगी और प्रिंट करवा दूंगी एल, तो क्या प्रिंट हो जाएगा, मेरे पास लिस्ट ऑफ नंबर्स प्रिंट हो जाएंगे। अगर मैं टाइप चेक करना चाहूँ तो मैं टाइप भी चेक करके बता देती हूँ, टाइप आ गया list. Okay, so this is second way by which we can create a list object. First is empty list, second is hard code values. अब देखते हैं कि यूजर से कैसे इनपुट करवा सकते हैं। यूजर से इनपुट करवाने के लिए हम इनपुट फंक्शन यूज करते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं एक मैसेज यूजर के लिए ताकि यूजर को समझ में आ जाए उसे इनपुट क्या देना है। तो enter a list of numbers, मैं यूजर को मैसेज दे रही हूँ कि यूजर को मैसेज, यूजर को इनपुट करना है लिस्ट ऑफ नंबर्स, ठीक है। तो इनपुट फंक्शन का काम ये होता है कि यूजर से जो भी वो इनपुट ले वो उसे स्टोर कर दे स्ट्रिंग फॉर्मेट में। तो बाय डिफॉल्ट इनपुट जो भी है, इनपुट फंक्शन जो भी डेटा लेगा वो किस फॉर्मेट में स्टोर करेगा, स्ट्रिंग फॉर्मेट में। बट हमें चाहिए कि जो भी यूजर से डेटा है वो लिस्ट फॉर्मेट में आए। इस स्पेशल चीज के लिए हमें यूज करना पड़ता है ईवैल फंक्शन। तो मुझे ईवैल फंक्शन के अंदर ये सारा का सारा डेटा डालना पड़ेगा क्योंकि बाय डिफॉल्ट इनपुट फंक्शन जो है वो स्ट्रिंग डेटा रिटर्न करेगा और वो सारा का सारा डेटा आ जाएगा इस ईवैल फंक्शन के अंदर। जैसे ही मैं ईवैल फंक्शन यूज करूंगी तो ईवैल फंक्शन क्या करेगा, कैलकुलेट करेगा या इवैल्यूएट करेगा कि कौन सा डेटा इनपुट हो रहा है यूजर के द्वारा। जो भी यूजर डेटा इनपुट करेगा उसकी इवैल्यूएशन होगी इंटरनली और डिसाइड किया जाएगा कि कौन सा datatype प्रोवाइड करना है। अगर यूजर डेटा देता है लिस्ट टाइप का तो ये इवैल्यूएट फंक्शन जो है वो रिटर्न कर देगा लिस्ट डेटा। अगर यूजर देता है स्ट्रिंग डेटा तो इवैल्यूएट फंक्शन स्ट्रिंग डेटा ही रिटर्न करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे यूजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि जो भी वो डेटा डाले वो लिस्ट की फॉर्म में डाले, यानी स्क्वायर ब्रैकेट्स की फॉर्म में ही डाले, ताकि जो इंटरनल कंसीडरेशन हो वो List datatype की हो। तो मैं इस सारे के सारे आउटपुट को, यानी जो रिटर्न वैल्यू होगी ईवैल की, उसे स्टोर कर दूंगी एल में। इसे रन करके देखते हैं। आ गया मेरे पास एक message, enter a list of numbers. Now I am the user, तो आपके पास आ रहा है enter a list of numbers. अब ये यूजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको जो डेटा डालना है वो किस फॉर्म में डालना है, वो डालना है लिस्ट की फॉर्म में। और लिस्ट की फॉर्म में कैसे डालते हैं हम, लिस्ट की फॉर्म में डालने के लिए हम स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज करते हैं और वैल्यूज को कॉमा से सेपरेट करते हैं। तो ये मैं डाल रही हूँ लिस्ट ऑफ नंबर्स, लेकिन इस बार मैं एज अ यूजर डाल रही हूँ, हार्ड कोडेड वैल्यूज नहीं डाल रही हूँ जैसे हमने यहाँ पे डाली थी, ठीक है। तो अब ये जाके स्टोर हो जाएगा किसमें, एल में। सबसे पहले इनपुट फंक्शन ने इस सारे डेटा को लिया होगा और स्टोर कर दिया होगा एक स्ट्रिंग फॉर्मेट में। अब वो स्ट्रिंग फॉर्मेट जो है वो कन्वर्ट हुआ होगा लिस्ट में बाय यूजिंग ईवैल फंक्शन। अब अगर मैं type of, type of L check करूंगी तो लिस्ट टाइप का ही होगा एल, ठीक है। अब देखते हैं और क्या मेथड्स होते हैं एक List Object को क्रिएट करने के लिए। List Object को क्रिएट करने के लिए हम लिस्ट फंक्शन का भी यूज कर सकते हैं। लिस्ट फंक्शन एक Type Casting फंक्शन है जिसे हम यूज करते हैं दूसरे datatype के डेटा को List datatype में कन्वर्ट करने के लिए। सपोज मेरे पास एक रेंज datatype का डेटा है तो मैं उसे लिख दूंगी, सपोज रेंज है जीरो से लेकर इलेवन और स्टेप वैल्यू सपोज मैं टू ले रही हूँ और ये मैं स्टोर कर दूंगी आर में। तो ये बन जाएगा, आर किस टाइप का हो जाएगा, रेंज datatype का हो जाएगा। आप टाइप चेक कर सकते हैं आर की क्या होने वाली है, रेंज टाइप की होने वाली है। अगर मैं चाहूँ तो मैं इस रेंज datatype के वेरिएबल या ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट कर सकती हूँ लिस्ट में। तो मैं L is equal to list of R कर दूंगी। तो नाउ ये जो आर है वो कन्वर्ट हो जाएगा लिस्ट में और वो किस में स्टोर हो जाएगा, एल में। तो अगर मैं टाइप ऑफ एल चेक करूंगी तो वो क्या होगा, लिस्ट होगा। तो इस तरीके से भी मैं एक List Object क्रिएट कर सकती हूँ। तो ये हो गई बात रेंज की। देखते हैं कि स्ट्रिंग को अगर मैं कन्वर्ट करना चाहूँ लिस्ट में तो क्या मैं वो कर पाती हूँ। Suppose L is equal to, मैं लिख रही हूँ list of, list of a string value.
स्ट्रिंग वैल्यू में मैं ले रही हूँ Python. तो प्रिंट करके देखते हैं कि क्या स्टोर हुआ है एल के अंदर। तो आप देख रहे हैं एक लिस्ट बन के आ गई है इस स्ट्रिंग वैल्यू की। ये पूरी की पूरी एक स्ट्रिंग है जिसे मैंने कन्वर्ट कर दिया लिस्ट में। और लिस्ट में स्टोर किस तरीके से हुआ आप देख रहे हैं, हर एक कैरेक्टर जो है वो एक एलिमेंट समझा जा रहा है। हर एक इंडिविजुअल कैरेक्टर एक इंडिविजुअल एलिमेंट बन गया है इस लिस्ट में। तो स्ट्रिंग्स के टाइम क्या होता है, हर एक कैरेक्टर जो है वो एक एक इंडिविजुअल एलिमेंट बन जाएगा लिस्ट में और लिस्ट क्रिएट हो जाएगी। आप देख सकते हैं स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है ये सारा डेटा, तो ये लिस्ट बन गया है। अगर फिर भी हम चेक करना चाहें तो हम टाइप चेक कर लेंगे एल का। Now this is a list. तो ये हो गया हमारा फोर्थ वे जिससे हम एक List Object क्रिएट कर सकते हैं by using type casting function list function. एक और चीज हमने सीखी थी लास्ट के कुछ लेक्चर्स में जब हम स्ट्रिंग datatype कवर कर रहे थे, तो स्ट्रिंग datatype में हमने एक मेथड पढ़ा था स्प्लिट मेथड। स्प्लिट मेथड क्या कर रहा था, एक स्ट्रिंग डेटा को स्प्लिट कर रहा था डिफरेंट डिफरेंट सब सब स्ट्रिंग्स में आप कह सकते हैं कि वो स्प्लिट कर रहा था। जैसे suppose s is equal to हमने लिखा था learning Python is very easy, s is equal to learning Python is very easy. और मैंने एक लिस्ट ली थी क्योंकि मुझे पता था कि स्प्लिट फंक्शन जो है वो जो रिटर्न करता था वो values in the form of list return करता था। ये मैंने उस, उस वाली वीडियो में स्पेसिफाई किया था। तो s डॉट स्प्लिट मेथड मैं यूज करूंगी तो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर जो सेपरेटर कंसीडर होता है वो स्पेस सेपरेटर कंसीडर होता है, तभी यहाँ पे अगर मैं कुछ भी नहीं दे रही हूँ तो स्पेस ही कंसीडर होने वाली है। अगर मैं इसे रन करती हूँ और आप प्रिंट करवाना चाहो एल को, तो आप देख रहे हो क्या आ रहा है, एल के अंदर आ रहा है एक एक इंडिविजुअल वर्ड। अगर मैं डायरेक्टली Type Casting फंक्शन का यूज कर रही थी तो पूरी स्ट्रिंग के अंदर जो भी कैरेक्टर्स थे वो सारे एक एक, एक एक एलिमेंट कंसीडर कर रहे थे लिस्ट में। लेकिन अब मैंने यूज किया स्प्लिट फंक्शन का। स्प्लिट फंक्शन क्या है, इस पूरी स्ट्रिंग को स्प्लिट कर देगा on the basis of spaces. जैसे ही एक स्पेस कंसीडर होगी, जैसे ही एक स्पेस एनकाउंटर होगी, वैसे ही स्प्लिट हो जाएगा ये स्ट्रिंग दो में। फिर एक और स्पेस आई तो ये फिर से स्प्लिट होगा, फिर एक और स्पेस आई फिर ये फिर से स्प्लिट होगा, फिर एक और स्पेस आई ये एक और बार स्प्लिट होगा, और ये सारी की सारी जो स्प्लिट वैल्यूज हैं वो चली जाएंगी लिस्ट के अंदर, क्योंकि हमने स्प्लिट फंक्शन का यूज किया और स्प्लिट फंक्शन जो है वो रिटर्न करता है एक लिस्ट। अब इस लिस्ट के अंदर क्या क्या आ गया, learning Python is very easy, ठीक है, और ये हर एक वर्ड जो है वो एक एक इंडिविजुअल एलिमेंट बन गया मेरी लिस्ट के अंदर।
तो ये हमने पढ़ लिए पाँच तरीके जिनसे हम एक लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। तो कभी भी आपको इंटरव्यू में इनको घुमा के पूछा जा सकता है कि लिस्ट को क्रिएट करने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, तो कभी भी एक या दो तरीके पे रुकिएगा मत, पाँचों के पाँचों तरीके अब आपको अच्छे से आ गए हैं। अब लिस्ट बनाना सीख लिया है तो देखते हैं कि इंडिविजुअल एलिमेंट्स को एक्सेस कैसे करेंगे। तो हमारे पास दो मेथड्स होते हैं जिनकी मदद से हम लिस्ट के एलिमेंट्स को एक्सेस कर पाते हैं। First is by using index and second is by using slice operator. ये कुछ मिलता जुलता ही है स्ट्रिंग्स के साथ। स्ट्रिंग्स में भी हमने इन्हीं दोनों मेथड्स को यूज करके इंडिविजुअल एलिमेंट्स को एक्सेस किया था और लिस्ट में भी हम यही सेम मेथड्स यूज करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि बाय यूजिंग इंडेक्स हम कैसे एक्सेस कर पाएँगे एलिमेंट्स ऑफ अ लिस्ट को। तो अगर मैं लिखती हूँ list one is equal to कुछ ऐसे नंबर्स लिख रही हूँ मैं, तो मेमोरी ब्लॉक्स क्रिएट होंगे जैसे स्ट्रिंग्स में क्रिएट होते थे इंडिविजुअल कैरेक्टर्स के लिए, वैसे ही इंडिविजुअल एलिमेंट्स के लिए ब्लॉक्स क्रिएट होंगे और हर एक ब्लॉक के अंदर इंडिविजुअल एलिमेंट जाके बैठ जाएगा, यानी स्टोर हो जाएगा। और हर एक एलिमेंट का अपना एक इंडेक्स वैल्यू होता है। Python में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इंडेक्सेस होते हैं। पॉजिटिव फॉरवर्ड की डायरेक्शन में मूव करते हुए होते हैं और नेगेटिव इंडेक्सेस के टाइम पे हम बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करते हैं। तो हर एक ब्लॉक ऑफ मेमोरी जो हमारे पास होती है उसके अंदर एक इंडिविजुअल एलिमेंट होता है जिसकी एक पॉजिटिव इंडेक्स वैल्यू होती है और एक नेगेटिव इंडेक्स वैल्यू होती है। अब इन्हें एक्सेस करने के लिए हम यूज करते हैं इंडेक्सिंग, और इंडेक्सिंग हम बिल्कुल जैसे स्ट्रिंग्स में करते थे वैसे ही करना है। List Object का नाम लिखना है। यहाँ पे हमारे List Object का नाम है लिस्ट वन और वो हम लिख रहे हैं। स्क्वायर ब्रैकेट में डाल देंगे हम इंडेक्स वैल्यू। यहाँ पे मैं सारी की सारी पॉजिटिव इंडेक्स वैल्यू डाल के दिखा रही हूँ और जो आउटपुट आएगा वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। तो लिस्ट वन में जब मैं जीरोथ इंडेक्स एक्सेस करने की कोशिश करूँगी कुछ इस तरीके से सिंटेक्स लिख के, तो आउटपुट आ जाएगा टेन, क्योंकि जीरोथ इंडेक्स पे वैल्यू जो है वो है टेन। तो ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन आपको हमेशा हेल्प करने वाली है जानने के लिए कि कौन सी इंडेक्स वैल्यू पे कौन सा एलिमेंट प्रेजेंट होगा। तो कुछ इस तरीके से सारे के सारे पॉजिटिव इंडेक्सेस को आप एक्सेस कर पाएँगे। साथ ही साथ अगर आप नेगेटिव इंडेक्स वैल्यूज को भी एक्सेस करना चाहते हैं तो इसी सिंटेक्स को फॉलो करते हुए नेगेटिव इंडेक्स वैल्यूज डालेंगे। इस पर्टिकुलर मेमोरी ब्लॉक का नेगेटिव इंडेक्स वैल्यू है माइनस फाइव, तो माइनस फाइव एक्सेस करूँगी तो आउटपुट टेन आ जाएगा, क्योंकि माइनस फाइव इंडेक्स पे भी जो वैल्यू है, जो एलिमेंट है वो है टेन। तो ये हो गया how to access elements by using index. अब देखते हैं बाय यूजिंग स्लाइस ऑपरेटर हम कैसे कर पाएँगे एलिमेंट्स को एक्सेस।
तो स्लाइस ऑपरेटर का जो हमारे पास सिंटेक्स होता है वो होता है कि हमें स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर स्टार्ट, स्टॉप और स्टेप वैल्यू देनी होती है और बीच में हर एक वैल्यू के बीच में हमें कॉलन यूज करना होता है। इसी को हम स्लाइस ऑपरेटर बोलते हैं। अगर आपको स्लाइसिंग की डिटेलिंग जाननी है तो आप प्रीवियस वीडियोस चेक कर लीजिए, मैंने स्लाइसिंग पूरा डिटेल में एक वीडियो बनाया है जिसमें सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स कवर किए हैं। तो मैं वो सारी चीज़ें तो यहाँ पे रिपीट नहीं करूंगी, बट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ज़रूर यहाँ पे भी कवर करूंगी। तो स्टार्ट, स्टॉप और स्टेप वैल्यू जब हम देते हैं तो स्लाइस होके एक हमारे पास सब स्ट्रिंग आ रही थी स्ट्रिंग्स के केस में, तो यहाँ पे सब लिस्ट आ जाएगी हमारे पास लिस्ट के केस में। और अगर हम कोई भी वैल्यू स्पेसिफाई नहीं करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास कुछ ये वाली वैल्यूज आ जाती हैं। स्टार्ट की डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है ज़ीरो, तो अगर हम स्टार्ट की वैल्यू स्पेसिफाई ना करें तो वैल्यू ज़ीरो कंसीडर होती है, यानी इंडेक्स वैल्यू ज़ीरो कंसीडर होती है। स्टेप की वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट होती है वन, तो अगर स्टेप वैल्यू हम नहीं देंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट वन ही कंसीडर होने वाली है। और स्टॉप यानी एंड जो इंडेक्स का होगा वो अगर हम नहीं स्पेसिफाई करते हैं तो बाय डिफॉल्ट उसकी वैल्यू होती है लेंथ ऑफ द लिस्ट, क्योंकि हम लिस्ट की बात कर रहे हैं। जब हम स्ट्रिंग्स पढ़ रहे थे तो उस केस में लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग था, तो यहाँ पे length of the list will be the default value of the stop value. Okay, suppose मेरे पास लिस्ट ऑफ फ्रूट्स हैं और यहाँ पे मैं कुछ फ्रूट्स के नाम मैंने यहाँ पे लिखे हैं और एक लिस्ट क्रिएट की है फ्रूट्स की using square bracket and comma separator, आप देख सकते हैं। अब हमें बनानी है सब लिस्ट। स्लाइस ऑपरेटर के थ्रू हम क्या बना पाते हैं, सब लिस्ट्स बना पाते हैं। एक टुकड़ा लेंगे इस लिस्ट का जिसे हम सब लिस्ट बोलेंगे यूजिंग स्लाइस ऑपरेटर। तो उसके लिए हमारे पास जो सिंटेक्स होता है वो होता है ऑब्जेक्ट का नाम। यहाँ पे ऑब्जेक्ट का नाम है फ्रूट्स, तो ऑब्जेक्ट का नाम मैं फ्रूट स्पेसिफाई कर रही हूँ। देन मैं ले लूंगी स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पे मुझे बिगिनिंग, एंड और स्टेप वैल्यू स्पेसिफाई करनी होती है। तो सबसे पहले मैंने कहा कि डिफॉल्ट वैल्यूज जो होती हैं वो बिगिनिंग की होती है जीरो और एंड की होती है लेंथ ऑफ द लिस्ट और स्टेप की होती है वन। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बिना कुछ स्पेसिफाई किए डिफॉल्ट वैल्यूज को लेना चाहूंगी ताकि आप आउटपुट देख पाए। तो बाय डिफॉल्ट जो है यहाँ पे जीरो होगा बिगिनिंग वैल्यू, तभी यहाँ पे जीरो से कंसीडर किया गया। जीरोथ इंडेक्स पे क्या है, एप्पल है, तो और एंड वैल्यू होगी बनाना। तो पूरी की पूरी लिस्ट जो है वो एज इट इज मुझे प्रिंट हो रही है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट अगर मैं कुछ भी स्पेसिफाई नहीं करूंगी तो स्लाइसिंग होगी ही नहीं और बाय डिफॉल्ट जो भी लिस्ट होगी वो एज इट इज प्रिंट हो जाएगी। अब मैं स्लाइसिंग करके देखती हूँ। स्लाइसिंग मतलब एक टुकड़ा निकाल के देखती हूँ। मैं चाहती हूँ जीरो से लेकर सेकेंड इंडेक्स तक आ, मेरे पास स्लाइसिंग हो जाए। तो याद रखना है कि अगर मुझे सेकंड इंडेक्स तक स्लाइसिंग करनी है तो मुझे यहाँ पे एंड जो वैल्यू देनी है वो देनी है थ्री यानी एक ज़्यादा। और स्टेप वैल्यू मैं ले लेती हूँ वन अगर मैं नहीं भी लेती तो भी सेम आउटपुट आता। अब देखो यहाँ पे मुझे एक टुकड़ा मिल गया एप्पल कीवी ऑरेंज ठीक है? यहाँ पे zero one and two second index तक मेरे पास स्लाइसिंग हो गई। वैसे ही एक और एग्जांपल करके देख लेते हैं। अगर मैं ज़ीरो से लेकर फाइव तक चाह रही हूँ और स्टेप वैल्यू दे देती हूँ टू तो क्या प्रिंट हो जाएगा? एप्पल ऑरेंज मैंगो देखो, पहले एप्पल यानी जीरोथ इंडेक्स देन ये स्किप हो जाएगा क्योंकि स्टेप वैल्यू मैंने टू दी है तो वन टू यानी जंपिंग होगी टू पे। देन पीच छोड़ दिया जाएगा और मैंगो इंक्लूड कर दिया जाएगा तो जो सबस्ट्रिंग बनेगी वो होगी एप्पल ऑरेंज एंड मैंगो तो कुछ इस तरीके से स्लाइसिंग होती है और हम स्लाइसेस ले सकते हैं स्लाइस ऑफ़ अ लिस्ट ले सकते हैं, जो मेन लिस्ट है उसका स्लाइस लेके हम इंक्लूड कर सकते हैं सब लिस्ट में। अब देखते हैं कि इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स की लिस्ट होते हैं म्यूटेबल जैसे ही हम एक लिस्ट का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं हम उन्हें मॉडिफाई कर पाते हैं। अभी हमने इतने सारे जो डेटा टाइप्स पढ़े थे, उनमें से most of the data types पर immutable including strings also yes strings are also immutable and हमने अभी तक सिर्फ़ एक ही म्यूटेबल डेटा टाइप कवर किया है अपनी वीडियो सीरीज़ में, वो है बाइट एरे वो भी म्यूटेबल uh, वर्जन है बाइट्स का, जो कि आप देख सकेंगे। मैंने प्रीवियस वीडियोस में कवर किया है। आपको डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे, आप चेक कर लेना। तो सेकेंड म्यूटेबल टाइप हम जो अभी पढ़ने वाले हैं अपनी इस लेक्चर सीरीज़ में वो है लिस्ट। लिस्ट होते हैं म्यूटेबल यानी जब हम जो भी वैल्यूज़ डाल के लिस्ट को क्रिएट करते हैं उनमें बाद में हम मॉडिफिकेशंस कर पाते हैं इजीली। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास लिस्ट है टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी। अब इस लिस्ट में अगर मैं जीरोथ इंडेक्स को एक्सेस करना चाहूँ तो वैल्यू आ रही है टेन। अब let's change this zeroth index value to nine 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 suppose. अब देखती हूँ प्रिंट करवा के क्या एक्चुअल लिस्ट में चेंज आया है तो लिस्ट वन को प्रिंट करते हैं तो मेरी एक्चुअल लिस्ट में चेंज आ चुका है। टेन की जगह अब स्टोर हो चुका है nine nine nine. That means lists are mutable, so this is the proof of that. Next topic है traversing the elements of a list. हम लिस्ट के एलिमेंट्स को ट्रेवर्स कर पाते हैं यूजिंग लूप्स और लूप्स दो तरीके की हम यूज करेंगे इसके लिए। वाइल लूप से भी हम ट्रेवर्स कर पाएँगे और for loop से भी कर पाएँगे। एग्जाम्पल के साथ समझते हैं।
सपोज मेरे पास ये लिस्ट ऑफ नंबर्स हैं 10 से लेकर 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 एंड 90। ये मेरे पास लिस्ट ऑफ नंबर्स हैं। इसे मैं सेव कर लेती हूँ, रन कर लेती हूँ। अब ये नंबर्स जो है ये कौन से टाइप का हो जाएगा, लिस्ट टाइप का हो जाएगा। आप चेक कर लीजिए नंबर्स, तो ये कौन से टाइप का है, लिस्ट टाइप का है। अब इन मेंबर्स को ट्रेवर्स करना मतलब एक एक मेंबर को एक्सेस कर पाना इकट्ठे, उसे ट्रेवर्सिंग बोलते हैं। इसका यूज करेंगे सबसे पहले हम इजी वाली लूप से। इजी वाली लूप है ये for loop, for number, for a number in numbers. Numbers मेरी लिस्ट है और एक एक इंडिविजुअल क्या है, ये नंबर है। तो फॉर नंबर इन नंबर्स, ये दोनों नाम मैं खुद ले रही हूँ, आप इसमें कोई भी नाम सेव कर सकते हैं, एक्स ले सकते हैं, वाई ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। ये मैं खुद नाम ले रही हूँ और नाम कुछ इस तरीके का ले रही हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाए। For each number in numbers हम क्या करेंगे, प्रिंट करवा देंगे, प्रिंट नंबर नॉट नंबर्स, तो नंबर प्रिंट होगा। लेट्स रन इट। तो आप देख रहे हैं individual elements are traversed using for loop. Let's see while loop से मैं कैसे एक्सेस कर पाऊंगी या ट्रेवर्स कर पाऊंगी। अब मुझे वाइल लूप से एक्सेस करना है तो मुझे एक वेरिएबल और लेना पड़ेगा आई। लूप्स के कॉन्सेप्ट अभी हमने अच्छे से डिस्कस नहीं किया है अपनी इस लेक्चर सीरीज में, तो आप अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं भी समझ आ रहा है, लूप्स का कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है, तो आप ये चीज़ स्किप भी कर सकते हैं। जैसे ही मैं लूप्स की वीडियो कवर कर लूँगी और आप समझ पाएंगे लूप्स, तो आप इसको रिज्यूम भी कर सकते हैं। Otherwise it is very easy. मैं आपको यहाँ पे भी थोड़ा बहुत इंट्रोड्यूस कर दूंगी लूप्स। फॉर लूप तो इंट्रोड्यूस हो ही चुकी है। वाइल लूप के लिए मुझे एक वेरिएबल पहले लेना पड़ेगा जिसमें मैं इंडेक्स वैल्यू डाल सकूं। I is going to depict my index value. Index value मैं जीरो से शुरू करवा रही हूँ क्योंकि मैं पॉजिटिव इंडेक्सिंग के थ्रू चलना चाहूंगी फॉरवर्ड डायरेक्शन में, तो i is equal to zero मैं सेव कर रही हूँ। वाइल लूप मुझे चलानी है तो मैं लिखूंगी while, while i is less than length of numbers. Numbers की लेंथ निकालने के मेरे पास लेंथ फंक्शन होता है, इसीलिए मैं लेंथ फंक्शन का यूज कर रही हूँ। जब तक आई छोटा है लेंथ ऑफ नंबर्स, जो भी लेंथ ऑफ नंबर्स होगी उससे जब तक छोटा है तब तक एक टास्क परफॉर्म किया जाए। तो यही होता है लूपिंग का मतलब। तो जब तक आई छोटा है तब तक एक टास्क परफॉर्म होने वाला है। तो नेक्स्ट लाइन में चल पड़ते हैं। देखो मैंने यहाँ पे कॉलन लिखा था, तो जब मैंने एंटर किया तो मेरा जो कर्सर है ये यहाँ पे आया है, ना कि बिल्कुल यहाँ पे स्टार्ट ऑफ द लाइन, क्योंकि जब मैंने ये कॉलन लिख दिया तो अब जो भी मैं नेक्स्ट स्टेटमेंट लिखूँगी वो इस ब्लॉक के अंदर इंक्लूड होने वाली है, इस वाइल लूप के अंदर इंक्लूड होने वाली है, इसीलिए ये यहाँ पे जाके रुक जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है Python में बिकॉज हमारे पास Python में ब्रेसेस नहीं होती हैं, कर्ली ब्रैकेट्स नहीं होती हैं, जिससे हमें पता लग जाए कि कौन सी स्टेटमेंट कौन से ब्लॉक का मेंबर है। इसीलिए ये जो इंडेंटेशन होती है यही हमें हेल्प करती है डिफाइन करने के लिए एक पर्टिकुलर ब्लॉक को। तो मैंने अब यहाँ पे जो भी स्टेटमेंट्स लिखनी है वो इस वाइल लूप के अंदर इंक्लूड होने वाली हैं। तो मैं प्रिंट करवा दूँगी नंबर्स, तो प्रिंट स्टेटमेंट लिखूंगी प्रिंट नंबर, बट नंबर कैसे प्रिंट करवाना है, मुझे इंडिविजुअल नंबर्स प्रिंट करवाने हैं, तो मैं लिख दूंगी नंबर ऑफ आई। आई मेरी इंडेक्स वैल्यू है, तभी मैंने इसको जीरो से इनिशियलाइज किया था यहाँ पे, तो आई मेरी इंडेक्स वैल्यू है, यहाँ पे मैं इंडेक्स वैल्यू ले रही हूँ। इंडेक्स से कैसे एक्सेस कर पाते हैं वो अभी अभी हमने सीखा है। एक नाम लिखते हैं, यहाँ पे नंबर्स लिखूंगी तो मेरे जो लिस्ट का नाम है वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर इंडेक्स वैल्यू आई है मेरी इंडेक्स वैल्यू, तो इसे प्रिंट करवा दूंगी मैं। साथ ही साथ मैं आई को इंक्रीमेंट कर दूंगी बाय वन, ताकि ये लूप जो है आगे आगे बढ़ती जाए और इंडेक्स वैल्यू चेंज होती रहे। पहले जीरो थी फिर वन हो जाए, ऐसे ही करते करते टिल द लेंथ ये चल जाए, ठीक है। तो अब मैं इसे रन करती हूँ, तो रन करूंगी तो फिर से वापस सेम आउटपुट मुझे मिल रहा है जैसा मुझे for loop में मिला था, सारे के सारे एलिमेंट्स ट्रेवर्स हो रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास नेस्टेड लिस्ट, यानी लिस्ट के अंदर लिस्ट। तो सपोज मेरे पास एक लिस्ट है लिस्ट वन, जिसके अंदर मैं सेव कर रही हूँ टेन ट्वेंटी, तो इसकी इंडेक्स वैल्यू क्या हो जाएगी, फर्स्ट एलिमेंट की जीरो और सेकंड एलिमेंट की वन। वैसे ही एक और लिस्ट ले लूंगी लिस्ट टू और उसमें सेव कर दूंगी थर्टी एंड फोर्टी। तो लिस्ट टू में भी इंडेक्स वैल्यू क्या बन जाएगी, जीरो एंड वन। मैं साथ में ही आपको पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन भी दिखा रही हूँ इंडेक्स वैल्यूज की, ताकि आप अच्छे से समझ पाएं। अगर मैं लिस्ट वन पे इंडेक्स नंबर ज़ीरो को एक्सेस करना चाहूँ तो इंडेक्स ज़ीरो पे मुझे मिल जाएगा टेन और लिस्ट वन के इंडेक्स नंबर वन पे मुझे मिल जाएगा ट्वेंटी। वैसे ही लिस्ट नंबर टू के इंडेक्स वैल्यूज पे भी मैं एक्सेस कर सकती हूँ। लिस्ट नंबर टू के जीरोथ इंडेक्स पे मिल जाएगा थर्टी और लिस्ट नंबर टू के फर्स्ट इंडेक्स पे मुझे मिल जाएगा फोर्टी। ठीक है, अब मैं एक नई लिस्ट क्रिएट कर रही हूँ लिस्ट नंबर थ्री, जिसके अंदर मैं लिस्ट वन और लिस्ट टू डालना चाह रही हूँ, तो ये बन जाएगी मेरी नेस्टेड लिस्ट। इसी को कहते हैं नेस्टेड लिस्ट, लिस्ट के अंदर लिस्ट पड़ी हुई है। अगर मैं लिस्ट थ्री में डाल रही हूँ लिस्ट वन और लिस्ट टू, तो इसके अंदर क्या-क्या वैल्यूज आ जाएंगी, ये जो टेन ट्वेंटी है और थर्टी फोर्टी है, ये ये सारी की सारी वैल्यूज आ जाएंगी लिस्ट नंबर थ्री के अंदर।
अब अगर मैं लिस्ट नंबर थ्री का जीरोथ इंडेक्स देखना चाहूँ तो जीरोथ इंडेक्स पे क्या पड़ा हुआ है? आप पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन पे देखिए कि जीरोथ इंडेक्स पे क्या पड़ा हुआ है, लिस्ट नंबर वन पड़ा हुआ है। तो अगर मैं इसे रन करूँगी तो इंडिविजुअल चीज क्या शो होने वाली है, एज अ लिस्ट शो होने वाली है, क्योंकि लिस्ट नंबर थ्री के अंदर कोई एलिमेंट, न्यूमेरिक एलिमेंट नहीं पड़ा हुआ है, एक सिंपल एलिमेंट नहीं पड़ा हुआ है, बल्कि एक पूरी की पूरी लिस्ट पड़ी हुई है, लिस्ट नंबर वन पड़ी हुई है। तो जैसे ही मैं लिस्ट नंबर थ्री पे जीरोथ इंडेक्स पे एक्सेस करूँगी तो मुझे पूरी की पूरी लिस्ट नंबर वन शो होने वाली है। वैसे ही अगर लिस्ट नंबर थ्री पे अगर मैं फर्स्ट इंडेक्स एक्सेस करना चाहूँ तो मुझे पूरी की पूरी लिस्ट नंबर टू मिल जाएगी। अब देखते हैं कि इंडिविजुअली मैं इस इन एलिमेंट्स को लिस्ट नंबर वन के और लिस्ट नंबर टू के इंडिविजुअल एलिमेंट्स को लिस्ट नंबर थ्री के थ्रू कैसे एक्सेस कर पाऊँगी। मतलब मैंने लिस्ट नंबर वन में तो एक्सेस कर लिया था इंडिविजुअल एलिमेंट्स को, बट अगर मेरे पास नेस्टेड लिस्ट है तो मैं उसे कैसे एक्सेस कर पाऊँगी। इसे हम टू डी लिस्ट भी बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारे पास टू डायमेंशंस बन गए हैं। और ऐसा ही कुछ आपने टू डी मैट्रिक्स या टू डी एरेज भी पढ़े होंगे। तो इन्हें एक्सेस करने के लिए मुझे क्या यूज करना पड़ेगा, जैसे आपने एरेज में पढ़ा होगा दूसरी लैंग्वेजेस में, वैसे ही हम यहाँ पे क्या करेंगे, लिस्ट के जीरोथ इंडेक्स पे और लगा दूँगी जीरो इंडेक्स, तो जीरो और जीरो पे मिल जाएगा टेन, क्योंकि ये हो गया एक पूरी की पूरी लिस्ट का इंडेक्स, लिस्ट नंबर थ्री का इंडेक्स जो आपने ऊपर लिखा हुआ है, और जो इंडिविजुअल एलिमेंट्स का इंडेक्सिंग है वो मैं कुछ इस तरीके से कर दूँगी। वैसे ही लिस्ट नंबर थ्री पे जो जीरोथ इंडेक्स है उसके अंदर जो लिस्ट है उसका जो फर्स्ट इंडेक्स है वो मैं इस तरीके से एक्सेस कर लूँगी तो मुझे ट्वेंटी मिल जाएगा, यानी जीरो जीरो पे टेन, यानी जीरो और जीरो पे टेन, जीरो और वन पे ट्वेंटी। वैसे ही वन जीरो पे मिल जाएगा मुझे थर्टी और वन वन पे मुझे मिल जाएगा फोर्टी। इस तरीके से मैं एक्सेस कर पाऊँगी। तो ये कॉन्सेप्ट हो जाएगा आपका नेस्टेड लिस्ट का। So this is the end of today's lecture और नेक्स्ट लेक्चर में हम सीखेंगे methods of list. So please stay connected. If you're having fun learning with me, please like my videos and subscribe to my channel MV's Code Guide. Keep learning and keep supporting. Thank you.